दूस्तो, IPL 2023 की सबसे बड़ी ट्रेड शारदूल ठाकूर का ओफिसली हो चुक है, शारदूल ठाकूर दिल्ली कैपिटल से ट्रेड हो चुक है, जिनके बतले दिल्ली कैपिटल ने एक बहुती बड़े प्लेयर्स को अपने टीम में शामिल किया है, तो शारदूल ठाकूर का प्लेयर टू प्लेयर ट्रेड हुआ है तो देली केप्टल में कौन सा प्लेयर ट्रेड होकर गया और शारदुल ठाकूर को किस टीम ने ट्रेड किया है मैं इस वीडियो में आपको सारी जानकारी देने वाला तो दोस्तो वीडियो रहने वाली है काफी जादा इंपोर्टन्स वीडियो में अंततक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना वह से दोस्तो आई पिल से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा टेलिग्राम चैनल जॉइन कर सकते है लिंक आपको डिस्क्रिशन मिल जाएगी तो आईए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो जैसे कि सुबह से ही काफी बड़ी अपडेट सामने आ रही थी शार्दूल ठाकूर को लेकर कि शार्दूल ठाकूर को चिन नई सूपर किंग ट्रेड करेगी मुंबई इं ठाकूर ठाकूर ट्रेड होकर अब कोलकाता नाइडर में शामिल हो चुक है अब IPL 2023 में कोलकाता नाइडर के लिए शार्दूल ठाकूर खेलते हुए नजर आने वाले हैं और शार्दूल ठाकूर के बदले में दल्ली केपिल ने अमान खान को ट्रेड किया है तो अमान खान Kolkata Niders से trade hokar Delhi Capital में शामिल हो चुक है और Aman Khan IPL 2023 में Delhi Capital के लिए खिलते हैं नजर आने वाले हैं तो इक Kolkata Niders ने player to player trade किया शारदुछ ठाकोर Delhi Capital से Kolkata Niders में शामिल हुए तो वही Kolkata Niders से Aman Khan Delhi Capital में शामिल हुए इसके इलावा Kolkata Niders और भी दो बड़े प्लेयरों को पहले ही ट्रेड कर चुकी है जिन में रह्मनुल्ला गुर्बाद और लौकी फर्गेसन को गुजराट टाइटन से ट्रेड करके अपने स्क्वेड में शामिल किया है तो दोस्तो शार्दुल ठाकुर को लेकर आप कितना खुश हैं और कोलकात तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दवा देना थैंक यू सो मच गाइट फोर वाचिंग इस वीडियो